Very good evening to all of you. Again सभी का वेलकम है Y D your English tutor पे। आज सुबह का द हिंदू का फर्स्ट Editorial हम पढ़ने वाले हैं। डिटेल इन Relief इसका टाइटल है। आर्टिकल बहुत मुश्किल लिखा नहीं हुआ है, आसान ही बोलूँगा इसको मैं, लेकिन इसमें आपको डिटेल्स बहुत सारी मिलेंगी, बहुत सारे ग्रामर रूल्स मिलेंगे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट मिलेंगे। तो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। पढ़ने का अपना अंदाज़ वही रहेगा, मैं हर सेंटेंस को ट्रांसलेट करता हूँ, लेकिन उसकी स्ट्रक्चर, ग्रामर, वोकैब आपको अलग से उस पर फोकस दिलवाता हूँ। आज आप जो भी सीखो अगले आधे घंटे में, मैं आपको दो क्विजेस दिखाता हूँ, इस पे आपको करना है अप्लाई उस नॉलेज को। ये फर्स्ट क्विज है, बैंक के टाइप के क्वेश्चंस हैं, जैसे बैंकिंग में आपको मिलते हैं, है ना, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। और ये आपका सेकंड क्विज है क्लोज टेस्ट का। पहले मन से सीखो और फिर पाँच में से पाँच मार्क्स को स्कोर करो। शुरू करते हैं, चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। डिटेल इन Relief, देखिए Relief का मतलब होता है राहत, डिटेल का मतलब आप जानते हैं। कह रहे कहीं से डिटेल्स आई हैं और कैसे आई हैं, राहत बन के, इन Relief. हमारे Relief में हमारी राहत बन के कहीं से डिटेल्स पब्लिश हुई हैं। अब डिटेल किस चीज़ की हैं, किसने पब्लिश की हैं, बात कर रहा है on SC order on financial assistance to kin of COVID nineteen families. बात कर रहा है सुप्रीम कोर्ट के उस ऑर्डर की जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस का। फाइनेंशियल असिस्टेंस जानते हैं ना, थोड़ी पैसे की मदद है ना, असिस्टेंस मतलब मदद। और किसके लिए, रिश्तेदारों के लिए, किन के लिए, कोविड नाइन्टीन फैमिलीज़ के। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक डिटेल्ड ऑर्डर निकाला है जिसमें लिखा हुआ है कि कोविड नाइन्टीन से मरने वाले लोगों के रिश्तेदारों को पचास पचास हज़ार रुपये मिलेंगे और देने ही पड़ेंगे सरकार को। तो ये जो डिटेल्स आई हैं ना, इन किन लोगों के लिए Relief बन के आई हैं, इनकी राहत बन के आई हैं। समझ गए? अब डिटेल से देख लेंगे अपने इसके टाइटल पैराग्राफ में क्या कहना चाह रहा है। पर इस वर्ड को देखो, असिस्टेंस, इसका मतलब होता है मदद। फाइनेंशियल असिस्टेंस मतलब पैसे की मदद। इसको आप हेल्प, एड, Relief भी बोल सकते हैं। ये किन नाम का वर्ड आपने बहुत बार देखा होगा। इसका मतलब होता है, अ, आपका रिश्तेदार। किन का मतलब होता है आपका रिश्तेदार। इसी से एक फ्रेज बनता है kith and kin, blood relative. ऐसा रिश्तेदार जिससे आपका खून का नाता है, भाई बहन, है ना, खून का नाता वाला, किथ एंड किन। अब इस वर्ड की खासियत है, खासियत ध्यान से समझना। ये वर्ड के आगे कभी आप एस नहीं देखोगे। रीज़न क्या है, ये किन जो है ना, किन, ये अपने आप में एक प्लूरल नाउन है। ये किन जो है आपके सभी रिश्तेदारों को बताता है, समझ रहे हो। जैसे एग्जांपल है, marriage between close kin is prohibited. Marriage जो है क्लोज किन के बीच में, करीबी रिश्तेदारों के बीच में प्रोहिबिटेड होती है, है ना। तो आप किसी अपने कज़न सिस्टर से, कज़न ब्रदर से, है ना, शादी करना चाहो, that is prohibited in most societies in India, है ना।
तो मैं कहना चाहूँगा यहाँ पे कि अगर क्लोज किन्स आपने लिखा और आपको लिखा हुआ मिल जाए तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा। किन जो है किन अपने आप में एक प्लूरल नाउन है, इसको कभी भी एस लगा के आप यूज़ नहीं करते हैं, याद रखना हमेशा इसको। इसी तरीके से किट्स एंड किन्स नाम की फ्रेज भी आपको नहीं मिलेगा, हमेशा क्या मिलेगा, किथ एंड किन, एस इसके आगे कभी भी मत लगाना। चलो टाइटल पैराग्राफ से देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। एक लाइक और एक शेयर जरूर से देना इस वीडियो को। आपको ये सेशंस अच्छे लगते हैं तो आपके शेयर्स देने से इन सेशंस को रीच मिलती है यूट्यूब पे, है ना। कह रहा the S C order on payment to kin of COVID nineteen victims is a recognition of their plight. कह रहा है जो एससी का ऑर्डर है, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है, अच्छा किस बात का भाई, पेमेंट देने का किन को, रिश्तेदारों को। अच्छा किन के रिश्तेदार, कोविड नाइन्टीन के विक्टिम्स को, कोविड नाइन्टीन के जो शिकार हैं। कह रहा है ये जो ऑर्डर है ये रिकॉग्निशन है, ये पहचान है, ये रियलाइजेशन है उनकी प्लाइट की, उनकी सफरिंग की। प्लाइट का मतलब होता है दुर्दशा, है ना, आपकी सफरिंग। तो ऑर्डर अपने आप में इस तरह का है कि लोगों की प्लाइट की दुर्दशा जो है उसको रिकॉग्निशन देता है, पहचानता है। इसमें साफ साफ लिखा गया है कि कोविड नाइन्टीन से मरने वालों के परिवार बहुत परेशान है आज की डेट में। समझ गए। ऑर्डर आपका सब्जेक्ट है, इज आपकी वर्ब है, सब्जेक्ट मिलेगा ग्रीन में, वर्ब मिलेगी पिंक में, और पूरे आर्टिकल की हर सेंटेंस को ऐसा ग्रीन और पिंक कलर मैंने दिया है ताकि अंडरस्टैंडिंग को आप बिठा पाओ। तो इसको आपको फॉलो करना है ना, इस कलर पैटर्न को। देखने वाली चीज़, प्लाइट मतलब दुर्दशा, सफरिंग, मिजरी, जिस चीज़ ने आपको परेशान किया हुआ है वो आपकी प्लाइट है। रिकॉग्निशन मतलब पहचान, आइडेंटिफिकेशन, रियलाइजेशन। सरकार ने पहचान लिया है सुप्रीम कोर्ट ने कि लोग बड़े परेशान हैं कोविड के बाद। चलिए आगे बढ़ेंगे, फटाफट अपनी वोकैब देख लेते हैं इस आर्टिकल में जो यूज़ हुई है, ताकि आर्टिकल आप स्मूथली पढ़ पाओ। अपनी ऐप को डाउनलोड करें योर English Tutor को गूगल प्ले स्टोर से, एंड्रॉयड प्ले स्टोर से। कमेंट सेक्शन में इसका लिंक भी डाल रहा हूँ। ऐप पे मिलेंगे क्वालिटी कोर्सेज अफोर्डेबल प्राइसेस में। कोर्सेज की क्वालिटी आप जानते हैं, मैं खुद डिज़ाइन कर रहा हूँ, जैसे बेसिक्स और एडवांस इंग्लिश राइटिंग का है, हर एग्जाम के लिए लिखना कैसे है, बिल्कुल बेसिक से आपको सिखा रहा हूँ ग्रामर के साथ। कोर्सेज पे कोड्स लगते हैं, जैसे इंग्लिश राइटिंग स्किल्स वाले पे आप लर्न टू राइट कोड लगाओगे छः सौ निन्यानवे की जगह चार सौ निन्यानवे में मिलेगा। इसी तरह से आपको एसएससी और बैंक से कोर्स मिलते हैं पचास पचास रुपये में एक महीने की वैलिडिटी के साथ। राइटिंग स्किल्स वाले पे आपको एक साल की वैलिडिटी है, याद रखें। प्राइसेस बढ़ने वाले हैं क्योंकि अब जीएसटी ऐड हो जाएगा। अभी तक जीएसटी मैं अपनी जेब से दे रहा हूँ, बहुत जल्द आप देखेंगे कि जीएसटी का अलग से आपको पैसा देना होगा। प्राइसेस बढ़ने से पहले कोर्सेज का फ़ायदा उठाएँ। चलिए, ये अपनी वोकेबलरी शीट है, टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल जाती है, रोज़ इसको अपडेट करता हूँ। पुराने और नए सारे के सारे वर्ड्स इस शीट में आपको मिलेंगे। आज के वर्ड्स पे नज़र डालेंगे, बहुत सारे वर्ड्स पुराने हैं, जैसे वर्ड है rigorous, caveat, dispose of, offset, ambit, ये सब पुराने वर्ड्स हैं। और दो नए वर्ड्स हैं असर्टिवनेस और सकर। देखें एक एक करके। देखिए रिगरस का मतलब होता है बहुत स्ट्रिक्ट हो या बहुत बर्डनसम हो।
है ना, बहुत कठोर बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं कठोर है। जैसे army schools are known for their rigorous discipline. Army schools जाने जाते हैं अपने रिगरस डिसिप्लिन के कारण, अपने कठोर अनुशासन के लिए। समझ गए ना, रिगरस। अब ये रिगर नाम के वर्ब से बना है रिगरस, रिगर नाम के नाउन से बना है रिगरस नाम का एडजेक्टिव। अब रिगरस के सिनोनिम्स है स्ट्रिंजेंट, रिजिड, हार्श और स्टर्न। आज ये स्टर्न नाम का इसका सिनोनिम आप आर्टिकल में देखेंगे, समझ गए ना। तो रिगरस नाम के वर्ड का ही सिनोनिम है स्टर्न। एक और वर्ड है कैवियाट, इसका मतलब होता है अ वार्निंग या एक स्पेशल कंडीशन। जैसे the man sold cheap second hand products with a caveat of no warranty. आदमी बेचा करता था सस्ते सेकेंड हैंड प्रोडक्ट्स को एक कैवियाट, एक स्पेशल कंडीशन के साथ जो थी बिना किसी वारंटी की। सस्ता देता था, पुराना देता था, अच्छा देता था, लेकिन कोई वारंटी नहीं थी, वापस नहीं कर पाओगे, ऐसा उसका कैवियाट था, स्पेशल कंडीशन थी। समझ गए? तो स्पेशल कंडीशन को बोलते हैं कैवियाट। इस वर्ड को भी आज आप आर्टिकल में कैवियाट को देखोगे। फिर है डिस्पोज ऑफ, इसका मतलब होता है किसी से छुटकारा पाना, गेट रिड ऑफ समथिंग, है ना। The killers try to get rid of या dispose of the body by throwing it in a river. Killers ने कोशिश किया कि छुटकारा पाएं बॉडी से, उसको नदी में फेंक करके। तो ये डिस्पोज ऑफ का एक सिनोनिम है शेड, जिसको आज आप इस आर्टिकल में देखोगे। इसका मतलब होता है छुटकारा पाना, शेड करना। फिर एक वर्ड था अपने पास ऑफसेट, इसका मतलब होता है काउंटर बैलेंस करना, बराबरी करवाना दो चीज़ों में। Your virtues can not offset your vices, आपके वर्च्यू जो है भरपाई नहीं कर सकते हैं आपके वाइसेस की। वर्च्यू मतलब गुण, वाइसेस मतलब दोष। तो अच्छी चीज़ें जो है आपकी बुरी चीज़ों से काउंटर बैलेंस नहीं करेगी। बुरी चीज़ों के लिए आप बुरे कहलाओगे कहलाओगे और अच्छी के लिए आपको अच्छा भी कहा जाएगा, पर दोनों को आपस में आप कंपेंसेट या ऑफसेट नहीं कर सकते हो। तो ये जो ऑफसेट है इसका एक, इसका एक सिनोनिम है कंपेंसेशन, है ना, कंपेंसेट। इससे कंपेंसेशन नाम का नाउन बनता है। इस नाउन को भी आज आप आर्टिकल में देखोगे, उसका मतलब होता है भरपाई। एक वर्ड हमारे पास एम्बिट, एम्बिट का मतलब है दायरा, डोमेन या स्कोप। इस वर्ड को आप अच्छे से जानते हैं, है ना, इस पर सेंटेंस भी बना के मैंने आपको दिया हुआ है। फिर एक नया वर्ड देखते हैं आज का, assertiveness. Your quality of being assertive या डिटर्मिन्ड। आपके डिटर्मिन्ड होने की क्वालिटी कहलाती है आपकी असर्टिवनेस। डिटर्मिन्ड क्या होता है? एकदम पक्के इरादे वाला। असर्टिवनेस होता है पक्के इरादों वाली, आपका पक्का इरादा कहलाता है आपका असर्टिवनेस, समझ गए ना। Her assertiveness has helped her progress in her career. उसके जो पक्के इरादे हैं, असर्टिवनेस है, उन्होंने हेल्प किया उसको अपने करियर में प्रोग्रेस करने के लिए, समझ गए ना। बहुत डिटर्मिन्ड है वो, इस वजह से करियर में बहुत आगे गई है, वो बहुत प्रोग्रेस कर रही है। इसको डिटर्मिनेशन बोल दो, विल पावर बोल दो या फर्मनेस बोल दो असर्टिवनेस को।
एक लास्ट वर्ड है अपने पास सकर। सकर का ये सॉकर से कोई कनेक्शन नहीं है, फुटबॉल से, ये है सकर, है ना, वो है सॉकर। तो सकर का मतलब होता है स्मॉल रिलीफ, एक छोटा सा आपको राहत मिले, that is called succour. Humanitarian aid by the locals has provided succour to the war refugees. जो ह्यूमैनिटेरियन एड है, जो मानवीय मदद है लोकल्स के द्वारा, उसने प्रोवाइड किया है सकर को, रिलीफ को, और किसको, वॉर रिफ्यूजीज को, ये वॉर में फंसे हुए रिफ्यूजीज को, समझ गए ना। तो सकर का मतलब होता है छोटा सा रिलीफ। इसको रिप्रीव और कंसोलेशन भी बोलते हैं। आज आप सकर नाम का वर्ड भी देखोगे आर्टिकल में और कंसोलेशन नाम का इसका सिनोनिम भी आर्टिकल में देखोगे। चलिए समरी में आपको दे देता हूँ किस बारे में लिखा हुआ है, पता लगे। कोविड नाइन्टीन से साढ़े चार लाख लोगों की मौत हुई है देश में, भारत में, और इन सभी को फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगी। सुप्रीम कोर्ट ऐसा ऑर्डर निकाल चुका है, लेकिन फाइनेंशियल असिस्टेंस देने में, मदद करने में आर्थिक सरकार आनाकानी कर रही थी। सरकार पहले बोली हमारे पास इतना पैसा नहीं है, फिर सरकार ने एक नया सिस्टम निकाल लिया जिसके डेथ सर्टिफिकेट पे कोविड नाइन्टीन लिखा हुआ है उसी को ही पैसा देंगे, बाकी किसी को नहीं देंगे। अब सुप्रीम कोर्ट ने एक नया ऑर्डर निकाला, उसमें यह लिखा हुआ है कि बहुत लोगों के डेथ सर्टिफिकेट पे कोविड नाइन्टीन नहीं है, उस केस में भी आपको उनको पैसा देना है अगर उनके परिवार वाले आ, कोई और प्रूफ आपको ला करके दें, R T P C R report है, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन है। तो अब आपको डेथ सर्टिफिकेट को रिगरसली फॉलो नहीं करना है। अगर प्रूफ मिल जाए कोई और भी तो भी उस आदमी को कोविड नाइन्टीन का विक्टिम मान के पचास हज़ार रुपये उसके परिवार को देने हैं। हमारा आर्टिकल को आज इसमें यही है कि इस पूरे मूव को वेलकम किया गया है, वेलकमिंग टोन के अंदर ये आर्टिकल लिखा गया है, एससी के ऑर्डर की बड़ाई कर रहा है, बहुत प्रशंसा कर रहा है, समझ गए ना। तो आज की टोन होगी वेलकमिंग, इस ऑर्डर को वेलकम कर रहे हैं। चलिए फटाफट शुरू कर लेते हैं आर्टिकल को। डिस्क्रिप्टिव का क्वेश्चन लास्ट में दूंगा और एक ऐड करना चाहूँगा छोटी सी चीज़ को। भारत के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो मॉक टेस्ट के लिए मैं आपको रिफर करूंगा टेस्टबुक डॉट कॉम। इसकी खूबी क्या है, इंडिया का लीडिंग ब्रांड है, सबसे बड़ा नाम है मॉक टेस्ट की इंडस्ट्री के अंदर। साथ में इसमें सभी एग्जाम्स का एक सिंगल पैकेज बना हुआ है। आप चाहे एसएससी की तैयारी कर लो, बैंक की कर लो, यूपीएससी की कर लो, स्टेट एग्जाम्स की, तो 400 एग्जाम्स इसमें कवर हो जाते हैं एक ही पैकेज में। 26,000 मॉक टेस्ट हैं। अब ये सभी 400 एग्जाम्स के 26,000 मॉक टेस्ट सिंगल पैकेज में मिलते हैं 399 में एक साल के लिए, 699 में 3 सालों के लिए। लेकिन इस प्राइस पर डिस्काउंट ले लेना, कोड लगा लेना वाई टी टेन। जैसे ही कोड लगाओगे 399 वाला 280 में, 699 वाला 490 में आपको मिल जाएगा 30% डिस्काउंट के साथ। लिंक डाल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में ऐप का, मैं डिस्काउंट रहते हुए उसका फ़ायदा जरूर उठाएं, कोड लगाएं वाई टी टेन। ये कह रहा the most welcome feature of the Supreme Court of India's order detailing the modalities for payment of ex gratia financial assistance to the families of those who died of COVID-19 is the stern caveat that no state shall deny the benefit solely on the ground that a person's death certificate did not specify the cause of death as due to novel coronavirus disease.
अपने आप में लंबा सेंटेंस है, लेकिन पूरे पूरे आर्टिकल की आत्मा जो है सोल इसी सेंटेंस में आपको मिलेगी। ध्यान से पढ़ना। कह रहे एक वेलकम या सबसे ज़्यादा वेलकम जो फीचर है, फीचर आप जानते हो ना, विशेषता, गुण, और मोस्ट वेलकम मतलब जिसका सबसे ज़्यादा स्वागत हो। कह रहा सबसे ज़्यादा वेलकम करने लायक जो फीचर है ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऑर्डर का, और कौन सा ऑर्डर? वो वाला ऑर्डर जो डिटेल करे, जो पूरा डिटेल में बताए, और किसको? अप्रोच को, मोडालिटी को। मोडालिटी मतलब अप्रोच, किसी काम को करने का प्रोसीजर, और प्रोसीजर किसको करने का? उस पेमेंट को, उस भुगतान को जो है एक्स ग्रेशिया फाइनेंशियल असिस्टेंस का। फाइनेंशियल असिस्टेंस मतलब आर्थिक मदद, किसी को पैसे की मदद। एक्स ग्रेशिया का मतलब होता है बाय फेवर, एहसान करके। सरकार एहसान करती है, अगर आपके घर में किसी की डेथ होती है तो सरकार एहसान के तौर पे आपको कुछ पैसे देती है। तो कह रहे सबसे जो वेलकम फीचर था ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऑर्डर का, वो वाला ऑर्डर जो डिटेल, जो डिटेल करता था मोडालिटी को पेमेंट के लिए, और पेमेंट है एक्स ग्रेशिया फाइनेंशियल असिस्टेंस की उन परिवारों को और उन लोगों के जो डाई किए, जो मर गए कोविड नाइन्टीन डिजीज़ से। कह रहा है जो सबसे अच्छा फीचर जो है इस पूरे ऑर्डर का, कह रहा है वो है ये वाली स्टर्न कैवियाट, ये वाली एक मजबूत सी कंडीशन। स्टर्न का मतलब क्या होता है? मजबूत, स्ट्रिंजेंट। अच्छा, कौन सी कैवियाट, कौन सी स्पेशल कंडीशन? दैट वो ये कि कोई भी स्टेट डिनाई नहीं करेगी, कोई भी राज्य डिनाई नहीं करेगा बेनिफिट को इस पचास हज़ार रुपये के फाइनेंशियल असिस्टेंस के, खाली खाली इस ग्राउंड पे, इस आधार पे, दैट वो ये कि पर्सन का डेथ सर्टिफिकेट स्पेसिफाई नहीं करता था, साफ साफ नहीं बताता था कोज ऑफ डेथ को, और किस प्रकार से वजह से नोवल कोरोना वायरस डिजीज़ के कोविड नाइन्टीन बीमारी के। समझ गए? सेंटेंस बड़ा आसान है, एक बार रिपीट कर रहा हूँ। सबसे अच्छा फीचर इस कोर्ट के ऑर्डर का, वो ऑर्डर जिसमें डिटेल किया गया है प्रोसीजर को। प्रोसीजर किसका है? पेमेंट का, एहसान वाले फाइनेंशियल असिस्टेंस के उन परिवारों को, उन लोगों के जो डाई किए थे, जो लोग मर गए थे कोविड नाइन्टीन में। सबसे अच्छा फीचर यही है कि ये स्पेशल कैवियाट डाली गई है, बड़ी ही मजबूत स्पेशल कंडीशन डाली गई है। कोई भी राज्य मना नहीं करेगा इस बेनिफिट को, इस पैसे के, महज इसी ग्राउंड पे कि मरने वाले का जो डेथ सर्टिफिकेट है उस पर साफ-साफ नहीं लिखा हुआ है कोज ऑफ डेथ जो है वजह से है, ड्यू टू है को नोवल कोरोना वायरस डिजीज़ के कोविड नाइन्टीन बीमारी के। तो अगर आपके पास कोई और प्रूफ भी है तो आप जो है सरकार से पचास हज़ार रुपये ले सकते हो। डेथ सर्टिफिकेट पे कोविड नाइन्टीन लिखा हुआ ना ज़रूरी नहीं है। अब सेंटेंस की स्ट्रक्चर देखते हैं। फीचर की वर्ब है इज़, हु की वर्ब है डाइड ऑफ, नो स्टेट की वर्ब है शैल डिनाई, और पर्सन्स डेथ सर्टिफिकेट की वर्ब है डिड नॉट स्पेसिफाई. अब देखने वाली चीज़ें देखो, मोडालिटी मतलब प्रोसीजर, अप्रोच, किसी काम को करने का तरीका। एक्स ग्रेशिया मैंने आपको बता दिया, बाय फेवर, सरकार आपको अपने फेवर से देती है, एहसान से, आपका कोई अधिकार नहीं है लेने का, ठीक है। दोज यहाँ पे क्यों लगा गया?
जब भी दे और देम के बाद में एडजेक्टिव क्लोज या फ्रेज आ जाए तो हम लगा लेते हैं दे और दे और देम की जगह दोज. जैसे ये सेंटेंस है, they who evade taxes will be punished. वो लोग जो इवेड करते हैं, बच निकलते हैं करों से, टैक्सेस से, टैक्स की चोरी करते हैं, उनको पनिश किया जाएगा। ये सेंटेंस सही होता अगर बीच में ये एडजेक्टिव फ्रेज या एडजेक्टिव क्लोज ना होता। दे विल बी पनिश्ड, ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, लेकिन जैसे ही दे के लिए हमने एक एडजेक्टिव क्लोज को लगाया, वो लोग जो टैक्स को पनिश, जो टैक्स को चोरी करते हैं, जैसे ही एडजेक्टिव क्लोज आया तो दे को हम चेंज कर देंगे दोज में, पता है ना। तो दे की जगह यहाँ लिखता हूँ दोज. तो याद रखें दे और देम के बाद में जैसे ही एडजेक्टिव क्लोज आए इनको हम दोज में चेंज कर देते हैं। वैसे ही interest free loans will be given to them living in slums. Interest free loans दिए जाएंगे उन लोगों को जो स्लम्स में रहते हैं। ये लिविंग इन स्लम्स नाम का एक एडजेक्टिव फ्रेज है, मैं इसको निकाल रहा हूँ। ये सेंटेंस इसको निकालने के बाद बिल्कुल ठीक है, interest free loans will be given to them. लेकिन जैसे ही देम के बारे में आपने एक एडजेक्टिव लगा के बताया, उन लोगों को दिए जाएंगे जो झोपड़पट्टी में रहते हैं, तो ये लिविंग इन स्लम्स नाम के एडजेक्टिव लग जाने की वजह से देम को आप किस में चेंज करेंगे, अगेन दोज में। समझ गए ना। तो दे और देम प्लस में adjective is equal to those, इसीलिए यहाँ भी दोज लगाया गया ऑफ के बाद में। ये पूरा जो है एडजेक्टिव फ्रेज होने की वजह से who, who died of. Die अपने बाद में ऑफ भी लेती है, इन भी लेती है, फ्रॉम भी लेती है। फटाफट देख लो, अगर किसी बीमारी से डेथ हो, डिजीज से, तो डाई ऑफ। अगर किसी एक्सीडेंट में डेथ हो, किसी घटना में या किसी इवेंट में, किसी इवेंट में, तो डाई इन। अगर किसी इनडायरेक्ट कॉज से जो आपकी डेथ हो, किसी की भी डेथ हो इनडायरेक्ट कॉज से, सीधी कोई बीमारी ना हो, सीधी कोई घटना ना हो, इवेंट ना हो, तो die from. Several people died in of या फ्रॉम द अर्थक्वेक. बहुत लोग मारे गए अर्थक्वेक में, भूकंप में। भूकंप एक इवेंट है, एक एक्सीडेंट है, एक घटना है, तो इस वजह से die in. Several people die in, in, in the earthquake, ठीक है। वैसे ही several people died of in या फ्रॉम द जीका, द निकाल देना। जीका बीमारी से बहुत लोग मारे गए, अगर बीमारी है, डिजीज है, तो यहाँ पे लिखोगे die of, died of Zika. Several people died of in या from exposure to nuclear radiation. Nuclear radiation से एक्सपोजर की वजह से बहुत लोग मारे गए। तो रेडिएशन कोई बीमारी तो है नहीं, कोई घटना भी नहीं है, इवेंट भी नहीं है। न्यूक्लियर रेडिएशन एक इनडायरेक्ट कोज है, इनडायरेक्ट कोज के लिए आप लगाते हैं फ्रॉम को, समझ गए ना, from exposure to the nuclear radiation. तो याद रखें डाई के बाद में तीनों ही फ्रेजल, तीनों ही प्रपोजिशन आती हैं, लेकिन आपको देखना है किस आदमी की मौत किस वजह से हुई है। जिस वजह से हुई है तो करेक्ट प्रपोजिशन को आपको चूज करना है। देख रहे हो फर्स्ट सेंटेंस में इतना कुछ मिल गया अपने को। स्टर्न मतलब मजबूत, कैवियाट मतलब स्पेशल कंडीशन। अब चलो अब एक लास्ट कॉन्सेप्ट है नोवल वाला। देखिए नोवल, नोबेल और नोबेल, नोवेल, नोबल और नोबेल, तीन वर्ड्स हैं अपने पास। तीनों देखने में एक जैसे लग रहे हैं लेकिन तीनों हैं अलग वर्ड्स। नोवल का मतलब होता है न्यू, नोबल का मतलब होता है खानदानी, खानदानी ऑफ एलिवेटेड कैरेक्टर, जिसका कैरेक्टर बहुत ऊंचा हो, खानदानी हो। और नोबेल होता है एक प्राइस, समझ गए ना? नोवल मतलब नया, नोबल मतलब खानदानी और नोबेल मतलब प्राइस। अगर कोई चीज़ नया आइडिया है तो वो एक नोवल आइडिया है। नया आइडिया तो क्या है, वो एक नोवल आइडिया है। नोवल से ही नोवल्टी नाम का, नोवल्टी नाम का नाउन भी बनता है। नोवल्टी मतलब नए आइडिया को बोलते हैं नोवल्टी, कोई नई चीज़ को, नए विचार को बोलते हैं नोवल्टी। तो याद रखें नोवल और नोवल्टी एक ही तरह के वर्ड है, दोनों का आधार एक ही है। अब चलिए आज के क्विज में यूज होगा नोवल, नोबेल और नोबल। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा thanks to the court's assertiveness the union government shed its initial wariness about incurring the financial burden of compensating the next of kin of the over 4.49 lakh people officially recorded as having died due to the virus infection. अब बता रहा है इस ऑर्डर में लिखा क्या हुआ है साफ साफ। कह रहे thanks to the court's assertiveness, court की असर्टिवनेस, कोर्ट के डिटर्मिनेशन की वजह से। थैंक्स टू का मतलब होता है बिकॉज ऑफ। कह रहे बिकॉज ऑफ कोर्ट की असर्टिवनेस, कह रहे कोर्ट की डिटर्मिनेशन की वजह से ही, विलिंगनेस की वजह से ही, विल पावर की वजह से ही जो यूनियन गवर्नमेंट है ना, इसने शेड कर दिया, इसने छोड़ दिया, डिस्पोज ऑफ कर दिया, गेट रिड ऑफ कर दिया इसकी शुरुआती वेरीनेस को, शुरुआती क्वेश्चन को, शुरुआती विजिलेंस को। वेरीनेस का मतलब होता है किसी चीज़ को लेकर के आप चौकन्ना होते हो, बहुत ज़्यादा डाउटफुल होते हो। तो इसने शुरुआती जो डाउट है हमारी सरकार के, उसको सरकार को छुड़वा दिया। और ये डाउट किस बारे में थे? इनकर करने के बारे में थे, बड़े सारे फाइनेंशियल बर्डन को, आर्थिक बोझ को, जो था कंपेंसेट करने का, भरपाई करने का नेक्स्ट ऑफ किन को। अच्छा, नेक्स्ट ऑफ किन किन के? वो वाले नेक्स्ट ऑफ किन, वो वाले करीबी रिश्तेदार जो थे 4.49 लाख पीपल के, जिनको ऑफिशियली तौर पे रिकॉर्ड किया गया कि वो मारे जा चुके हैं, हैविंग डाइड हो चुके हैं कोरोना वायरस इन्फेक्शन की वजह से। समझ गए? तो कोर्ट की डिटर्मिनेशन की वजह से ही यूनियन गवर्नमेंट मानी है आखिरकार कि हम इतना पैसा देने को तैयार हैं इन लोगों को जिनके घर वालों की कोविड नाइन्टीन से डेथ हुई है। समझ गए? अब सेंटेंस की स्ट्रक्चर देखो, गवर्नमेंट की वर्ब है शेड। शेड एक ऐसी वर्ब है जो अपनी वर्ब की फॉर्म्स को चेंज नहीं करती है। Shed is equal to shed is equal to shed, V one is equal to V two is equal to V three. Shed का मतलब होता है गेट रिड ऑफ करना है, डिस्पोज ऑफ करना, किसी से छुटकारा पाना। अब ध्यान रखना, get rid of dispose of में क्लासिक एरर बनती है ओ डबल एफ लगा के। कभी भी ओ डबल एफ नहीं आता, get rid of dispose of. समझ गए ना? अब मैं आपसे एक सवाल भी कर लेता हूँ यहाँ। ये शेड शेड शेड, इस तरह से इंग्लिश में बहुत सारी वर्ब्स हैं जो हमेशा अपनी फॉर्म को वैसा ही रखती हैं, कभी चेंज नहीं करती हैं। आपको बताना है पंद्रह ऐसी वर्ब्स, दस बारह तो आपको कम से कम याद होनी चाहिए, है ना। स्प्रेड है, कट है, पुट है। दस बारह वर्ब्स को अभी याद करो, पंद्रह वर्ब्स आपको भी याद आ जाएं तो बताना कमेंट्स में जितनी आपको याद होती हैं, ठीक है ना। ये वर्ड्स को बार बार आपको देखना पड़ेगा, तभी ये वर्ब्स आपके दिमाग में बैठेंगी जो अपनी फॉर्म्स को चेंज नहीं करती हैं। वेरीनेस आपको बता दिया, डाउट, विजिलेंस, कंपेंसेट करना, भरपाई करना, है ना, ऑफसेट करना। इनकर का मतलब होता है बोझ उठाना। ये हैविंग डाइड क्यों लिखा गया है? देखो, हैविंग प्लस में वी थ्री होता है एक्टिव पार्टिसिपल या active gerund. Having won the match the team were exhilarated.
मैच जीतने के बाद टीम वाले जो हैं बड़े एक्सिलरेटेड थे, बड़े ही उत्साहवर्धक थे, बहुत ही जोश भरे थे, है ना, एक्सिलरेटेड थे। यहाँ पे मैच किसने जीता? टीम ने जीता। हैविंग वॉन द मैच यहाँ पे परफेक्ट पार्टिसिपल फ्रेज है, ठीक है, हैविंग प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म और एक पूरा फ्रेज बना हुआ टीम के लिए आया। तो ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, टीम ने ही मैच को जीता तो हैविंग वॉन, एक्टिव में काम हो रहा है। लेकिन इसमें देखो, having cheated the investors sued the company. Cheat होने के बाद, धोखा खाने के बाद इन्वेस्टर्स ने स्यू किया, कोर्ट केस किया कंपनी पे। स्यू एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है किसी को कोर्ट केस करना, किसी पे केस डालना। अब देखो इन्वेस्टर्स ने चीट खाया है, इन्वेस्टर्स ने चीट नहीं किया है। यहाँ पे एक्टिव पार्टिसिपल आप यूज ही नहीं कर सकते, परफेक्ट पार्टिसिपल आपको पैसिव में लगाना पड़ेगा, बीच में लगा दो बिन। इन्वेस्टर्स को तो चीट किया गया है ना, इन्वेस्टर्स ने किसी को धोखा थोड़ा ना दिया है। चीट हो जाने के बाद हैविंग बिन चीटेड, समझ गए, तो हैविंग के बाद में बिन लगाना पड़ेगा अगर आपको पैसिव बनाना है। सब्जेक्ट के ऊपर पार्टिसिपल काम कर रहा है, सब्जेक्ट को यहाँ पे चीट किया गया इसलिए वो कोर्ट में गए हैं, समझ गए। तो आगे आप देखोगे हैविंग बिन भी आएगा, यहाँ पे हैविंग प्लस में वी थ्री आ रहा है। कह रहा national disaster management authority issued guidelines last month specifying that fifty thousand be paid for each death. तो कह रहा है इस सरकारी संस्था ने इशू किया था गाइडलाइंस को पिछले महीने, स्पेसिफाई करते हुए इस चीज़ को साफ साफ लिखते हुए कि पचास हज़ार रुपये दिए जाएं, बी पेड हो हर डेथ के लिए, हर मौत के लिए। अब इस अथॉरिटी की वो है इशूड स्पेसिफाइंग, यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस सेक्शन, जब इसने इशू किया था गाइडलाइंस को तभी ये स्पेसिफाई भी कर रही थी, दोनों काम एक साथ हो रहे थे, इसलिए एक काम को मेन वर्ब, दूसरे काम को वर्ब की आईएनजी फॉर्म। खाना खाते हुए मैं टीवी देख रहा था, गाइडलाइन इशू करते हुए अथॉरिटी ये स्पेसिफाई कर रही थी। पचास हज़ार की वर्ब है be paid, present subjunctive mood, ये आप जानते हो कब लगाया जाता है और कैसे लगाया जाता है, बहुत बार कर चुके हैं, बस याद इतना रखना है। इसके बाद में वर्ब का बेयर इन्फिनेटिव आता है एक्टिव में और पैसिव में भी। यहाँ भी देख लो बी लगा हुआ है, बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। आज डिटेल में नहीं जा रहा हूँ इसमें, बहुत बार कर चुके हैं, फिर किसी क्लास में कर लेंगे या पुरानी क्लास में देख लेना। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा while the primary requirement to avail of this assistance is that the death should be certified as having been caused by COVID-19. The government has rightly ruled, the court has rightly ruled that the cause mentioned in the death certificate would not be conclusive by itself and that if other documents are provided, the family shall be entitled to the ex gratia payment. अब वही बता रहा है कि सरकार की दलील क्या थी और कोर्ट की दलील क्या थी। कह रहे जहां प्राइमरी रिक्वायरमेंट जो थी अवेल ऑफ करने की, फ़ायदा उठाने की, अवेल ऑफ करना मतलब फ़ायदा उठाना। कह रहे जो मुख्यतः रिक्वायरमेंट थी फ़ायदा उठाने की इस असिस्टेंस को, कह रहा वो थी कि डेथ सर्टिफिकेट को सर्टिफाई किया जाना चाहिए, और कैसे, इस तौर पे एज कि कोज की गई है वो डेथ कोविड नाइन्टीन के द्वारा, हैविंग बीन कोज्ड। देख लिया, हैविंग प्लस में बीन प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, डेथ जो है कोज की गई है, डेथ के ऊपर काम हुआ है। कह रहा जहां प्राइमरी रिक्वायरमेंट ये थी कि ऐसा डेथ सर्टिफिकेट पे लिखा हो, हुआ क्या, कह रहा कोर्ट ने सही रूल किया है, कोर्ट ने सही ऑर्डर दे दिया अब दैट वो ये कि जो कोज है ना, जो मेंशन होता है किसी पर्सन के डेथ सर्टिफिकेट में, वो नहीं होगा कंक्लूसिव अपने आप में।
कंक्लूसिव का मतलब होता है फाइनल डिसीजन मेकिंग। कोर्ट ने बोला है कि death certificate decision making authority नहीं है, उस पर तो डॉक्टर कुछ भी लिख देगा, डॉक्टर लिख देगा इनकी निमोनिया से डेथ हुई है, निमोनिया कोविड की वजह से हुआ था, है ना। तो डेथ सर्टिफिकेट अपने आप में कंक्लूजन बनाने वाला नहीं है, बाय इटसेल्फ कंक्लूसिव नहीं है। और कह रहा उन्होंने ये भी बताया, कोर्ट ने ये भी रूल किया दैट वो ये कि अगर दूसरे डॉक्यूमेंट प्रोवाइड किए जाएँ तो फैमिली जो है एंटाइटल्ड टू हो जाएगी, फैमिली जो है डिजर्विंग हो जाएगी, और किस चीज़ के लिए, एक्स ग्रेशिया पेमेंट के लिए, इस पचास हज़ार रुपये के राहत पैकेज के लिए। तो ये बोला है कोर्ट ने कि डेथ सर्टिफिकेट को गोली मारो, इसमें उल्टा सीधा भी लिख देते हैं डॉक्टर, अगर बंदे के दूसरे डॉक्यूमेंट मिल जाए, R T P C R मिल जाए, डॉक्टर की रिसिप्ट मिल जाए, उस केस में वो आदमी जो है हम कोविड से डेड ही मानेंगे, उसको फैमिली को पचास हज़ार रुपये देने का हम जो है वादा करते हैं। सेंटेंस की स्ट्रक्चर समझ गए। अब इसमें देखो वर्ड्स, रिक्वायरमेंट की वर्ब है इज, अवेल ऑफ करना मतलब फ़ायदा उठाना, डेथ की वर्ब है शुड बी सर्टिफाइड, किसमें, पैसिव वॉइस में, मॉडल प्लस में बी प्लस में वर्ब की third form. Having been caused अभी ऊपर समझाया था आपको, हैविंग प्लस में वी थ्री मतलब एक्टिव के अंदर, हैविंग प्लस में बीन प्लस में वी थ्री मतलब पैसिव में। डेथ को कोज किया गया है, डेथ को किसी ने, डेथ ने किसी को कोज नहीं किया, डेथ के ऊपर काम हुआ कोविड नाइन्टीन के द्वारा, इसलिए पैसिव में यूज़ किया गया। कोर्ट की वर्ब है हैज़ राइटली रूल्ड, अच्छा कोज की वर्ब है would not be, by itself मतलब अपने आप में, कंक्लूसिव मतलब फाइनल डिसीजन मेकिंग डिसाइसिव जिसके ऊपर सब चीज़ें टिकी हों। अदर डॉक्यूमेंट्स की वर्ब है आर प्रोवाइडेड और फैमिली की वर्ब है शैल बी एंटाइटल्ड टू। चलिए बहुत कुछ ऐसा आर्टिकल में देखने वाला है ना। अब इस एंटाइटल्ड पे एक कॉन्सेप्ट करवाता हूँ आपको, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। बी फैमिली की वर्ब के बाद में एंटाइटल्ड आ जाए तो वो एक एडजेक्टिव होता है और इसके बाद में टू नाम का प्रेपोजिशन फिक्स है, समझ गए। She is is entitled to entitled to this scholarship, वो एंटाइटल्ड टू है, डिजर्विंग है इस स्कॉलरशिप के लिए। एंटाइटल्ड प्लस में क्या लगाया मैंने भाई, टू लगाया। अब देखो इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, बी फैमिली की वर्ब के बाद में डिजर्विंग लिख दो और ऑफ लिख दो, इसकी जगह लिख दो एंटाइटल्ड टू की जगह डिजर्विंग ऑफ, डिजर्विंग ऑफ, ऐसा भी ठीक है। लेकिन तीसरा देखना ध्यान से, बी फैमिली की वर्ब के बाद में हो रहा है सब कुछ, एडजेक्टिव के तौर पे हो रहा है। बी फैमिली की वर्ब मैंने नीचे लिख दी है सारी, is am are was were be being been, आठ होती हैं। लेकिन अगर डिजर्व नाम की वर्ब यूज़ करनी हो, इन बी फैमिली की वर्ब्स के बिना डिजर्व को, डिजर्व को मेन वर्ब बनाना हो, तब कोई प्रेपोजिशन यूज़ नहीं करेंगे। जैसे शी इज डिजर्विंग ऑफ है ना, अगर मैं ऐसा लिखूँ शी डिजर्व्स, मेन वर्ब बना दूँ, इज डिजर्विंग को निकाल दूँ और मेन वर्ब लिख दूँ डिजर्व्स, अगर एडजेक्टिव की जगह मेन वर्ब डिजर्व्स लिखूँ, उस केस के अंदर इसके बाद में प्रेपोजिशन नहीं आएगी। ऐसा लिखोगे शी डिजर्व्स दिस स्कॉलरशिप। तो डिजर्व वर्ब ट्रांजिटिव है, नो प्रेपोजिशन। डिजर्विंग एक एडजेक्टिव है जो ऑफ लेता है, एंटाइटल्ड एक एडजेक्टिव है जो टू लेता है। तीनों का मतलब एक ही है, तीनों सेंटेंस एक ही बात को कर रहे हैं।
समझ गए ना? तो आज के क्विज में कॉन्सेप्ट यूज होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा experience over the last year and half has shown that hospitals tend to attribute some deaths to comorbidities rather than the infection, and many died after testing negative during a spell of hospitalization or after discharge. अब बता रहा है प्रॉब्लम क्या है डेथ सर्टिफिकेट में। कह रहा है हमारा एक्सपीरियंस, हमारा तजुर्बा, हमारा अनुभव पिछले एक डेढ़ साल का ये दिखा चुका है, शो कर चुका है कि हॉस्पिटल्स टेंड टू करते हैं, आदत है उनकी। टेंड टू मतलब किसी चीज़ की आपकी आदत होना, टेंड प्लस में इन्फिनेटिव। तो हॉस्पिटल की आदत है एट्रीब्यूट करने की, कारण बताने की कुछ डेथ्स को, और कारण क्या बताना है, कोमॉर्बिडिटी, उस आदमी की दूसरी बीमारियां। जैसे आपको बीपी और शुगर है, कोविड भी हो गया किसी पर्सन को, डेथ हो गई, तो हॉस्पिटल्स क्या लिखेगा डेथ सर्टिफिकेट पे, बीपी और शुगर से इस आदमी की डेथ हुई है, कोमॉर्बिडिटी की वजह से इसकी डेथ हुई है, बजाय किसके, रादर देन इन्फेक्शन के, कोविड नाइन्टीन वायरस के। तो ऐसा हमारा एक्सपीरियंस अभी तक का हमें बताता है। और कह रहे बहुत लोग डाई किए, बहुत लोग मर गए, और कब, टेस्ट नेगेटिव होने के बाद, दौरान एक लंबे स्पेल के हॉस्पिटलाइजेशन के, और या फिर डिस्चार्ज के बाद। तो कोविड हुआ, हॉस्पिटल में गए, इलाज करवाया, नेगेटिव हो गए, घर आ गए, नेगेटिव होने घर आने के बाद कोविड से डेथ हुई है, मतलब डेथ हुई है तो कोविड से ही हुई होगी ना मोस्ट प्रोबेबली। तो ऐसे लोगों को भी डेथ सर्टिफिकेट में कोविड लिख करके नहीं दिया जाता, ये हमारा एक्सपीरियंस अभी तक का बताता है। लेकिन कोर्ट ने बोला है ऐसे लोग भी कोविड के अंदर ही माने जाएंगे, उनको भी पैसे आपको देने पड़ेंगे। समझ गए सेंटेंस को? एक्सपीरियंस की वर्ब है हैज शोन, हॉस्पिटल्स की वर्ब है टेंड, टेंड प्लस में टू प्लस में बेस फॉर्म कहलाती है किसी चीज़ की आपकी आदत होना। I tend to do that, she tend to do that, है ना। Hospitals tends to attribute deaths. Attribute जिस चीज़ पे करते हो, जिस चीज़ का आप कारण बताते हो, एट्रीब्यूट टू लगा के आप बताओगे। कोमॉर्बिडिटी मतलब दूसरी बीमारियां, रादर देन को आप इंस्टेड ऑफ भी बोल सकते हैं। मैनी की वर्ब है डाइड, स्पेल का मतलब होता है पीरियड, है ना, टर्म या पीरियड। चलिए आगे बढ़े। कह रहे it has now been made clear that deaths occurring within thirteen days, thirty days from the date of testing और from the date of being clinically determined a COVID nineteen case shall be treated as eligible for the aid, even if death, the death takes place outside the hospital inpatient facility. अब क्या बताया कोर्ट ने, कह रहा है अब ये चीज़ क्लियर कर दी गई है, साफ कर दी गई है कि जो डेथ्स हैं जो अकर होती हैं तीस दिनों के अंदर, और किस डेट से, डेट ऑफ टेस्टिंग से, जिस डेट पे आपने टेस्ट करवाया था, या फिर उस डेट से जो है क्लिनिकली डिटरमिन होने की हॉस्पिटल के तौर पे, मतलब मेडिकली निर्धारित होने की हॉस्पिटल में कि ये कोविड नाइन्टीन का केस है। कह रहा है ऐसी सारी की सारी जो डेथ्स है ना तीस दिनों में जो हुई हैं इस काम के, कह रहा है अब वो ट्रीट की जाएंगी एलिजिबल के तौर पे इस एड के लिए, इस मदद के लिए। ऐसे हर आदमी को जिसकी डेथ तीस दिनों में हुई है कोविड नाइन्टीन होने के बाद में, तो उसको हम एलिजिबल ही मानेंगे। कह रहा है अगर यहाँ तक कि इवन if जो डेथ्स है वो टेक प्लेस होती है, वो होती है हॉस्पिटल के बाहर या इन पेशेंट फैसिलिटी में आपके घर में। तो ऐसा इस कोर्ट के ऑर्डर में अब लिखा हुआ है। इट की वो है has now been made, passive voice में इस चीज़ को मेड क्लियर किया जा चुका है, साफ बनाया जा चुका है। डेथ की वर्ब है शैल बी ट्रीटेड, है ना। और इस द डेथ की वर्ब है टेक्स प्लेस। यहाँ भी बीइंग प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी गई है, प्रेजेंट पार्टिसिपल का ही पैसिव बनाया गया है। पैसिव एक्टिव हमने पार्टिसिपल को बहुत डिटेल में किया हुआ है। अगर आप ग्रामर बेसिक देख चुके हो तो ये चीज़ें आपके लिए बच्चों का खेल है। कहाँ पे पैसिव पार्टिसिपल, कहाँ पे एक्टिव पार्टिसिपल, कहाँ पे प्रेजेंट, कहाँ पे पास्ट, कहाँ पे परफेक्ट पार्टिसिपल। चलिए आगे बढ़े। कह रहा है given the fact that independent data analysis has revealed a possibly huge undercount in the official COVID-19 toll maintained by the state governments and the center, the view that only a certified COVID-19 death should be eligible for compensation has been rightly discarded. अब बता रहा है कोर्ट के ऑर्डर की अच्छाइयाँ क्या है। ये तो बता दिया इसने क्या हुआ, सरकार का क्या कहना था। अब इसकी एनालाइज करके आपको बता रहा है हुआ क्या है। कह रहा है देखते हुए इस फैक्ट को, गिवन द फैक्ट, गिवन का मतलब है देखते हुए, कह रहा है देखते हुए इस चीज़ को कि इंडिपेंडेंट डेटा एनालिसिस ने हमें रिवील किया है। इंडिपेंडेंट मतलब जो सरकारी नहीं है, जो प्राइवेट एजेंसियों से आया है। तो प्राइवेट एजेंसियों का एनालिसिस हमें बताता है कि लगभग पॉसिबली एक बड़ा अंडर काउंट हुआ है, कम संख्या में गिनती हुई है ऑफिशियल कोविड नाइन्टीन के टोल, टोल की मौतों की, जो maintained by a state government के द्वारा और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो सरकार बोलती है साढ़े चार लाख मरे हैं, लेकिन इंडिपेंडेंट डेटा एनालिसिस बोलता है कि कम से कम दस से बारह लाख लोग मरे हैं। कह रहे हैं इस फैक्ट को देखते हुए हुआ क्या, कह रहे हैं ये जो व्यू है ना, ये जो नज़रिया है, दैट वो ये कि महज एक कोविड नाइन्टीन के डेथ वाला सर्टिफिकेट वाला ही एलिजिबल होगा इस हर्जाने के लिए, कंपनसेशन के लिए, इसको सही ही डिस्कार्ड किया गया है, इससे सही ही रिजेक्ट करवाया गया है। समझ गए? तो वैसे ही इतने लोग मरे जिनके डेथ सर्टिफिकेट ही नहीं बने, तो अब जो आपने डेथ सर्टिफिकेट वाली जो डिस्कार्ड किया ना, बिल्कुल ठीक किया है। अब आर टी पी सी आर के हिसाब से भी पैसा मिलना चाहिए लोगों को। एनालिसिस की वर्ब है हैज़ रिवील्ड, व्यू की वर्ब है has been discarded, has been rightly discarded, death की वर्ब है शुड बी एलिजिबल। अंडर काउंट मतलब कम गिनती, गिवन और गिवन दैट के बीच का डिफरेंस आप जानते हो, गिवन के बाद में नाउन और गिवन दैट के बाद में पूरा क्लोज। चलिए आगे बढ़े। Analysis, basis, thesis, hypothesis, parenthesis, ये सारे ऐसे नाउन हैं जो सिंगुलर होते हैं। मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग इनका प्लूरल मुझे बना के दिखाओ, ठीक है। एनालिसिस का प्लूरल कैसे बनाऊंगा, ऐसे बनाऊंगा क्या, ई एस लगा के? सब लोग कोशिश करेंगे। ये पांच नाउन्स हैं, इनका प्लूरल कैसे बनाया जाए। ये एनालिसिस सिंगुलर है, यहाँ पे हैज वर्ब लगी हुई है। अगर प्लूरल बनाना हो तो कैसे बनाया जाए, कमेंट्स में सब अटेम्प्ट करो। चलिए, कह रहा है of course some documentary evidence will be required to establish the cause, but once it is submitted the payment should be disbursed within thirty days. कह रहा है ऑफ कोर्स थोड़ी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जो है वो स्टिल भी रिक्वायर्ड होगी, रिक्वायर्ड फिर भी होने ही वाली है ज़रूरी इस्टेब्लिश करने के लिए कोज को। कुछ रिपोर्ट विपोर्ट तो आदमी की होनी ही चाहिए, है ना। कह रहा है लेकिन एक बार ये सबमिट जब हो जाती है, जब रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है, तो पेमेंट जो है वो डिसबर्स की जानी चाहिए तीस दिनों में, मिल जाने चाहिए पैसा तीस दिनों में। तो कोर्ट ने ये भी बोला है रिक्वायरमेंट तो है, दे देंगे लोग, पर जैसे ही आप देंगे ना आपको लोग पैसा, सरकार जो है सरकार को डॉक्यूमेंट देंगे, सरकार की जिम्मेदारी है तीस दिनों में उनको पैसा भी दिलवाए।
एविडेंस की वर्ब है will still be required passive voice में। इट की वर्ब है is submitted again passive voice में। पेमेंट की वर्ब है should be distributed again passive voice में। डिसबर्स, डिस्ट्रीब्यूट, डील आउट सब के सब एक दूसरे के सिनोनिम है, बांटने की बात करते हैं। कह रहा it is a matter of consolation to those likely to have their claim rejected or disputed that the court has created an appeal mechanism in the form of grievance redressal committee at the district level. अब जिन लोगों को डिस्प्यूट है, है ना, सरकार उनके डॉक्यूमेंट मान नहीं रही है, तो कह रहा है कि ये मैटर ऑफ कंसोलेशन है, ये एक मुद्दा है रिप्रीव का, Relief का, सकर का, थोड़ी सी राहत का, कंसोलेशन का, उन लोगों के लिए जो लाइकली हैं हैव करने वाले, जो संभावित है कि वो रखेंगे अपने क्लेम्स को रिजेक्टेड या डिस्प्यूटेड, जिनके क्लेम संभावित हैं कि डिस्प्यूटेड होने ही वाले हैं या रिजेक्ट होने ही वाले हैं। कह रहा क्या कंसोलेशन है इनके लिए, क्या राहत है कि कोर्ट ने क्रिएट कर दिया है एक अपील मैकेनिज्म को, अपील के सिस्टम को इस फॉर्म में, इस रूप में, इस कमेटी के, ग्रीवांस रिड्रेसल कमेटी, और ये होंगी जिला लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। तो कमेटी के पास जाओ, कमेटी आपका क्लेम देखेगी और फिर सरकार को बताएगी सरकार को पैसा देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। समझ गए? इट की वर्ब है इज, कोर्ट की वर्ब है हैज़ क्रिएटेड, कमेटी की वर्ब है आ, इसकी कोई वर्ब नहीं है, ठीक है ना, ये ऑफ प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है ये वाली कमेटी। अच्छा, लाइकली मतलब संभावित, दोज क्यों लगा है यहाँ पे, लाइकली नाम का एडजेक्टिव यूज हो गया, इसलिए टू के बाद में देम नहीं बल्कि दोज को यूज किया गया। मैकेनिज्म मतलब सिस्टम। यहाँ पे हैव पॉजिटिव वर्ब मैं आपको आज नहीं करवा रहा हूँ, वीडियो लंबी हो जाएगी। हैव के बाद में वी थ्री भी आती है, है ना, हैव के बाद में बेयर इन्फिनेटिव भी आता है। तो ये हैव कैसे यूज़ करना है ऑलरेडी मैं कई बार करवा चुका हूँ, बेसिक ग्रामर में आप सीख भी चुके हो, बस ध्यान दे लो यहाँ पे हैव पॉजिटिव लगी हुई है, हैव देयर क्लेम्स रिजेक्टेड, समझ गए ना। चलो, अ, बहुत सारे कॉन्सेप्ट ऐसे होते हैं जो रोज़ नहीं किए जा सकते, तो मैं आपका ध्यान खींच लेता हूँ खाली, अगर आपने वो सीखे हुए हैं तो रिवाइज कर लिया करो, नहीं सीखे हुए हैं तो फिर किसी क्लास में सीख लेना। कह रहा है these panels can issue amended official documents to certify COVID-19 deaths, as well as the power to call for records or information from the hospitals where the deceased were admitted. अब इस सेंटेंस में एक एरर दिखेगी आपको, पहले मैं रिपीट कर रहा हूँ सेंटेंस को, ट्रांसलेट कर रहा हूँ, फिर एरर आप खुद से ढूंढ के बताओ। कह रहा है ये पैनल्स इशू कर सकते हैं अमेंडेड ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स को, अमेंडेड मतलब सुधारे हुए, चेंज किए हुए, इंप्रूव किए हुए। तो ये पैनल जो है नया डेथ सर्टिफिकेट भी इशू कर सकता है, ये डिस्ट्रिक्ट वाला जो रिड्रेस ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी है। अच्छा, किस लिए? सर्टिफाई करने के लिए कोविड नाइन्टीन की डेथ को। साथ ही साथ इनके पास पावर भी है कॉल फॉर करने की, डिमांड करने की रिकॉर्ड्स को या इन्फॉर्मेशन को उन हॉस्पिटल से जहां पे डिसीज लोग एडमिटेड थे, जहां पे जो डेथ हुई है जिन लोगों की, वो लोग एडमिटेड थे।
समझ गए ना? पैनल्स की वर्ब है कैन इशू और डिसीज्ड की वर्ब है वर एडमिटेड। डिसीज्ड यहाँ पे कॉमन प्लूरल नाउन है। डिसीज मतलब डेड, डेड एक एडजेक्टिव है। द डेड या द डिजीज मतलब सभी के सभी मरे हुए लोग, सभी के सभी डेड लोग, इसीलिए कॉमन प्लूरल नाम को प्लूरल वर्ब दी गई है। वर एडमिटेड लिखा है, वॉज एडमिटेड नहीं लिखा गया। अब इसमें मैं बता देता हूँ आपको एरर। ये पावर किन के पास है? ये पावर है इनके पास। तो can issue amended documents and these panels have the power. समझ गए मेरी बात को? These panels as well as these panels have the power to call for records. अगर सही सेंटेंस लिखा जाए तो इस तरीके से आपको हैव नाम की वर्ब को बीच में लगाना है। अब ये मैंने रात में लिया था आर्टिकल, रात को डेढ़ बजे जब ये पब्लिश होता है तो सुबह में शायद इन्होंने सही कर दिया होगा, तो आप न्यूज़पेपर में देख लेना। अगर नहीं किया तो यहाँ पे हैव लगा लो तो ये सेंटेंस बिल्कुल मीनिंगफुल बन जाएगा। बढ़े आगे। कह to buttress the need for a humane approach, the court has included those who took their own lives under the shadow of the pandemic in the ambit of the scheme. अब एक नई चीज़ की है कोर्ट ने, बटरेस करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, बटरेस मतलब सपोर्ट करना, मजबूत बनाने के लिए, सपोर्ट करने के लिए उस ज़रूरत को जो एक ह्यूमन अप्रोच की, मानवीय अप्रोच की, कोर्ट ने इंक्लूड कर दिया है उन लोगों को भी जिन्होंने अपनी खुद की जानें ली, जिन्होंने सुसाइड किया, इसी शेडो में पेंडेमिक की एम्बिट के अंदर, स्कीम के अंदर कोर्ट ने इनको इंक्लूड कर लिया है। तो कोर्ट ने बोला कि उन लोगों ने जिन्होंने सुसाइड किया ना कोविड की वजह से, उनको भी स्कीम के अंदर लो, पचास हज़ार रुपये उनके परिवारों को भी दो, ऐसी नीड को, ह्यूमन अप्रोच को बटरेस करते हुए, सपोर्ट करते हुए। समझ गए? कोर्ट की वर्ब है हैज़ इंक्लूडेड, हु की वर्ब है टुक, इंक्लूड किया गया in the ambit of the scheme. Ambit का मतलब होता है दायरा। दोज क्या क्यों लगा गया यहाँ पे? क्योंकि यहाँ पे हु टुक नाम का एक एडजेक्टिव क्लोज रखा था, इसलिए इंक्लूडेड के बाद में देम नहीं लिखा गया। ऑन एक ऐसा एडजेक्टिव है जिसके पहले हमेशा पॉजेसिव आएगा, देयर, माई, योर, है ना, तो यहाँ पे देयर ऑन यहाँ पे आपको लिखना पड़ा। कह रहा है it has also advised the authorities to avoid technicalities in processing claims. Court ने एडवाइस किया साथ ही साथ अथॉरिटीज़ को कि वो अवॉइड करें टेक्निकलिटीज़ को क्लेम को प्रोसेस करने में। तो टेक्निकल कारण ना बताएँ कि क्लेम इसलिए प्रोसेस नहीं हो सकता, है ना। अगर कोई आदमी डिजर्विंग है तो फिर उसके डॉक्यूमेंट बनवाना भी आपकी जिम्मेदारी है। टेक्निकलिटी में मत फंसाना कि आपका आधार कार्ड नहीं है, है ना, आधार कार्ड लेके आओ। अगर नहीं है तो नहीं है, वो आदमी मर गया ना। तो इस चक्कर में भी कोर्ट ने बोला कि आपको एडवाइस करते हैं मत डालना किसी को भी, गरीब आदमी को। इट की वर्ब है हैज़ ऑल्सो एडवाइस, टेक्निकलिटी आप जानते हैं, तकनीकी कारण। कह रहा है the assistance will be welcomed by those affected, not because it will be enough to address the adverse impact that numberless families have suffered due to the pandemic, but as a sign that there is some recognition of their plight and immediate succor available. कह रहा है ये जो असिस्टेंस है, जो राहत है, ये वेलकम की जाएगी उन लोगों के द्वारा जो प्रभावित हैं। इस राहत का स्वागत किया जाएगा उन लोगों के द्वारा जिनके घरों में मौत हुई है। इसलिए नहीं, नॉट बिकॉज, इसलिए नहीं, इसलिए नहीं कि ये इनफ होगी एड्रेस करने के लिए, पूरा करने के लिए, संबोधित करने के लिए खराब इम्पैक्ट को, बुरे असर को इस महामारी के, जिसको नंबरलेस फैमिलीज़ ने, अनगिनत फैमिलीज़ ने सफ़र किया है इस पैंडमिक की वजह से। इसलिए नहीं कि पचास हज़ार रुपये इनके लिए बहुत होंगे, बट कि इसलिए बिकॉज या बट एक साइन के तौर पे, एक निशान के तौर पे कि कोई रिकॉग्निशन है, कोई पहचान है, देयर इज़ सम रिकॉग्निशन, थोड़ी पहचान हो रही है उनकी दुर्दशा की, उनकी प्लाइट की, और इमीडिएट सकर जो है उनको अवेलेबल हो रहा है, फटाफट से रिलीफ उन लोगों को मिल रहा है। समझ गए? तो असिस्टेंस को लोग वेलकम करेंगे इसलिए नहीं कि पचास हज़ार रुपये बहुत है, ज़िंदगी निकल जाएगी उनकी, बल्कि इसलिए कि इससे उनको ये पता लगा कि सरकार उनके बारे में सोचती है, उनकी दुर्दशा के बारे में सोचती है, और पचास हज़ार जो एक साथ झटके में मिल रहे हैं उससे एक इमीडिएट रिलीफ इनको मिलेगा, लॉन्ग टर्म भले ही ना मिले। असिस्टेंस की वर्ब है विल बी वेलकम्ड, इट की वर्ब है विल बी, नंबरलेस फैमिलीज की वर्ब है हैव सफर्ड, है ना। रिकॉग्निशन की वर्ब है इज, देयर से क्लोज शुरू हो रहा है इसलिए वर्ब को सब्जेक्ट से पहले रखा गया है ना, देर से क्लोज शुरू हो रहा है। सकर आप जानते हैं, रिलीफ, रिप्रीव, कंसोलेशन, छोटी सी राहत कहलाती है सब जो है सकर। सिंपल आर्टिकल था आज का, एडवर्स मतलब विपरीत है ना, हार्मफुल हो, अनफेवरेबल हो या बैड हो। आज का आर्टिकल बहुत सिंपल था इसलिए मैंने फास्ट प्रोसेस की है। ग्रामर रूल्स बहुत सारे आए हैं। मेरी कोशिश ये होती है कि वीडियो को 40-42 मिनट से लंबा ना रखा जाए, है ना, ताकि कोई बंदा ऐसा ना बोले कि सर लंबी हो गई वीडियो। तो मैं कुछ चीज़ें काट देता हूँ लास्ट में, देखना आप बीच में से कई सारे कॉन्सेप्ट जो मैं, मैं निकाल देता हूँ। अब फटाफट अपने क्विज की तरफ आओ। आ, ये पांच क्वेश्चंस हैं, चार क्वेश्चंस, ये तो आपको खुद ही करने हैं क्लोज टेस्ट के। पांचवा क्वेश्चन मैं आपको खुद करवा रहा हूँ, ठीक है। चार के आंसर आपको फर्स्ट कमेंट में मिलेंगे, पांचवा मैं आपको करवा रहा हूँ। कह रहा है इनमें से कौन सा ऑल्टरनेटिव जो है यूज़ करता है हाईलाइटेड वर्ड को करेक्ट मैनर में। तो यहाँ पे ये जो सही वर्ड है हाईलाइटेड है, इनमें से कौन से सेंटेंस में सही तरीके से यूज़ हुआ है। The novel use of super computers to mine the pandemic data has helped epidemiologist. जो नया यूज़ है सुपर कंप्यूटर्स का डेटा को माइन करने के लिए पेंडेमिक के, उन्होंने हेल्प किया है एपिडेमोलॉजिस्ट को। एपिडेमोलॉजिस्ट मतलब महामारी विज्ञान के वैज्ञानिक। तो पेंडेमिक के डेटा को अच्छे से समझने के लिए सुपर कंप्यूटर ने जो उनका यूज़ है ना, नोवल यूज़, इससे बड़ी हेल्प मिली है। अब देखो सुपर कंप्यूटर का एक नया यूज़ है, आज तक हमने पेंडेमिक के डेटा से इससे एनालिसिस नहीं करवाया था, तो ये नोवल यूज़ नहीं हो सकता। करेक्ट वर्ड होता है यहाँ पे नएपन के लिए नोवल, तो ये नोवल वर्ड गलत यूज़ हुआ है, यहाँ पे नोवल की जगह नोवल होना चाहिए था। The novel use of super computers, ना कि नोबल। नोबल का मतलब होता है हाई कैरेक्टर है ना, अच्छा जिसका कैरेक्टर हो, खानदानी हो। जैसे her noble character made the elections lopsided in favour of the party. उसका जो खानदानी कैरेक्टर है, हाई कैरेक्टर है, उसने इलेक्शंस को वन साइडेड बना दिया, लोप साइडेड बना दिया पार्टी के फेवर में। उसका कैरेक्टर इतना अच्छा था कि इलेक्शन जो है पूरे के पूरे पार्टी के फेवर में आ गए। यहाँ पे हमने गलत वर्ड यूज़ कर दिया, यहाँ पे यूज़ करना था आपको नोबल।
ठीक है, नोबल मतलब खानदानी, ये वाला नोबल, नोबल मतलब खानदानी है ना, अच्छा high, high elevated character. Last, a statesman and Nobel laureate Mister King was awarded nation's highest award for a 5 decade long magnificent political career. एक स्टेट्समैन और एक नोबेल लॉरेट, स्टेट्समैन मतलब बहुत बड़ा नेता जिसने देश या विदेशी स्तर पे आपको रिप्रेजेंट किया हो, आपके देश को जो है उसका प्रतिनिधि बनाओ। तो कह रहे एक बड़ा नेता और एक नोबेल लॉरेट के तौर पे मिस्टर किंग को दिया गया था देश का सबसे बड़ा अवार्ड उनके 50 साल के लंबे पॉलिटिकल करियर के लिए। अब यहाँ पे नोबेल लॉरिएट का मतलब है जिसको नोबेल प्राइज़ मिला है। नोबेल यहाँ पे बिल्कुल ठीक वर्ड है, नोबेल मतलब नोबेल प्राइज़ वाला नोबेल, ठीक है ना। चलिए बाकी क्वेश्चंस के आपको आंसर मिलेंगे क्विज में, फर्स्ट कमेंट में डाल रहा हूँ, अपना स्कोर जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। Until then signing out.